नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण tip that is the Mental Revision, जो कि हर तरह के एग्जाम, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, चाहे वो ग्रेजुएशन है, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएशन है। Mental Revision का मतलब होता है कि जो हमने सीखा हुआ है हम उसको प्रॉपरली जो है अपने दिमाग के अंदर फिट करते हैं ताकि हम उसको लंबे समय तक याद रख सकें। जब हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं तो हम Mental Revision नहीं करते तो वो आपस में मिक्सअप हो जाती हैं और बहुत सारी चीज़ें पढ़ के भी लगता है कि कुछ नहीं आता। तो जब आपका एक टॉपिक ख़त्म हो जाता है तो उसको मेंटली रिवाइज कीजिए कि ये जो टॉपिक है ये किन चीज़ों के ऊपर फोकस करता है। जैसे लॉ ऑफ डिमांड है तो डिमांड का मतलब क्या है, लॉ ऑफ डिमांड किस चीज़ों को हाईलाइट करता है, क्या उसकी अजम्पशन है, क्या उसकी एक्सेप्शंस है। तो जब हम मेंटली जो है, जैसे हम लेटे हुए हैं, रेस्ट कर रहे हैं, जब हम मेंटली फोकस करते हैं कि ये कंसेप्ट जो है इन चीज़ों के ऊपर फोकस है तो वो हमारे लिए अच्छा।